हरे कृष्णा। भगवद गीता की इस वीडियो में हम शुरू करेंगे तीसरे अध्याय का चौदहवां श्लोक 3.14। इसमें भगवान कह रहे हैं कि सारे प्राणी अन्न पर आश्रित हैं, सारे प्राणी, और जो अन्न है वो वर्षा से उत्पन्न होता है और वर्षा यज्ञ करने से होती है। अब साइंटिफिक कैलकुलेशंस अलग हैं, आध्यात्मिक दृष्टि से देखें तो भगवान ये कह रहे हैं कि there is one rain god, वर्षा देवता। आपको अपने अच्छे कर्म करके उनको प्रभावित करना है और तब वो ठीक से वर्षा करेंगे। तो यज्ञ बार बार हम डिस्कस कर चुके हैं। कलयुग का यज्ञ वैसे तो हरे कृष्ण महामंत्र का जप है। इसके अलावा सबको अपने अपने नियत कर्म कर्तव्य पूरे करने हैं, जिससे भगवान के बनाए ये देवी देवता प्रसन्न रहते हैं और उचित समय पर उचित मात्रा में वर्षा होती है। सो सारे प्राणी अन्न पर आश्रित हैं जो वर्षा से उत्पन्न होता है। वर्षा यज्ञ करने से होती है और यज्ञ नियत कर्मों से संपन्न होता है। जो हमारे नियमित कर्म हैं वो करने हैं। जितना संभव हो सके उतना हरे कृष्ण महामंत्र का जप करें, भक्ति, पूजा, त्याग, तपस्या, व्रत करें और अपने कर्म करें। That is very important, the message of Bhagavad Gita. पंद्रहवें श्लोक में इसी बात को आगे बढ़ाते हुए भगवान कह रहे हैं कि वेदों में नियमित कर्मों का विधान है और ये साक्षात श्री भगवान से प्रकट हुए हैं। यहाँ क्लियर कर दिया कि वेद स्वयं भगवान ने प्रकट किए हैं। कुछ लोग कहते हैं ये वेद, भगवद गीता पता नहीं किसने कहाँ से क्या लिख दिया। एटलीस्ट भगवद गीता इस श्लोक में क्लियरली सर्टिफाई कर रही है कि वेदों में नियमित कर्मों का विधान है और ये साक्षात श्री भगवान से प्रकट हुए हैं। फलतः सर्वव्यापी ब्रह्म यज्ञ कर्मों में सदा स्थित रहता है। जब भगवान ने कहा है कि यज्ञ करो तो भगवान की उपस्थिति उन सभी यज्ञ कर्मों में है। आगे बताया जा रहा है सोलहवें श्लोक में, हे प्रिय अर्जुन, जो मानव जीवन में इस प्रकार वेदों द्वारा स्थापित यज्ञ चक्र का पालन नहीं करता। कुछ लोग होंगे जो इस, इस सारा भक्ति, पूजा, यज्ञ, जप, व्रत किसी चीज में बिलीव नहीं करते। जो मानव जीवन में इस प्रकार वेदों द्वारा स्थापित, अभी आप यहाँ पर इस तरह से समझ सकते हैं शास्त्रों में जो कुछ लिखा है, यज्ञ चक्र का पालन नहीं करता, वह निश्चय ही पाप में जीवन व्यतीत करता है।
कोई आदमी कहे भाई मैंने अपनी मेहनत से पैसा कमाया है, मैं किसी गवर्नमेंट में बिलीव नहीं करता, आई स्ट्रांगली बिलीव कि मैं तो एक नास्तिक हूँ और कोई गवर्नमेंट नाम की चीज़ नहीं होती, इसलिए मैं कोई टैक्स नहीं देता, ना मुझे देने की ज़रूरत है। मैंने मेहनत की, मैं अपने सारी इनकम को जैसे चाहे वैसे खर्चूंगा, कमाऊंगा, कोई टैक्स नहीं दूंगा, गवर्नमेंट कुछ नहीं होती है। मैंने अपना बिजनेस अपनी मेहनत से खड़ा किया है, गवर्नमेंट ने कोई सपोर्ट नहीं किया, गवर्नमेंट कुछ है ही नहीं, इसलिए मैं गवर्नमेंट को कोई टैक्स नहीं देता। मेरी मर्जी, मेरा बिजनेस, मेरा विचार। ठीक है सर, बट आपको लगता है कि गवर्नमेंट इस बात को मानेगी, आपके विचारों की रिस्पेक्ट करेगी? हो सकता है आपके कुछ एम्प्लॉयज़, आपके फ्रेंड्स आपके विचारों की रिस्पेक्ट करें, अप्रिशिएट भी करें, तालियां भी मारें, लेकिन जिस दिन गवर्नमेंट के हाथ चढ़ गए सीधा जेल में टैक्स की चोरी के आरोप में। आपकी सोच से थोड़ी सब कुछ होता है। गवर्नमेंट ने लॉ बनाए हुए हैं, income tax law, GST law, property tax law, आपको फॉलो करना पड़ेगा सर। ये तो आप सोच रहे हो ना कि गवर्नमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है, वो मुझे कुछ नहीं हेल्प करती। आपके सोचने से क्या होता है? इसी तरह से भगवान ने बनाए भी बहुत सारे लॉ हैं, गॉड मेड लॉ। एक कंट्री के गवर्नमेंट मेड लॉ होते हैं जो कंट्री पर एप्लीकेबल हैं, और हमारा ये शरीर भगवान ने दिया है तो हम पर गॉड मेड लॉ, भगवान के द्वारा बनाया गया कानून एप्लीकेबल होता है। और भगवान स्वयं कह रहे हैं जो वेदों द्वारा स्थापित यज्ञ चक्र का पालन नहीं करता वह पाप में जीवन व्यतीत करता है। यानी भगवान उसको पापी कह रहे हैं, राइट। ऐसा व्यक्ति केवल इंद्रियों की तुष्टि के लिए व्यर्थ ही जीवित रहता है। मतलब भगवान उसको कह रहे हैं बिल्कुल जीरो है तुम, यूजलेस, व्यर्थ ही जीवन है तुम्हारा, कोई रिजल्ट नहीं है। सत्रहवें श्लोक में, किंतु जो व्यक्ति आत्मा में ही आनंद लेता है, यानी आध्यात्मिक कार्यों में आनंद लेता है, ऐसा नहीं है कि वो जीवन नहीं जीता, शादी नहीं करता, बच्चे नहीं करता, बिजनेस नहीं करता, जॉब नहीं करता, सब कुछ होता है, बट आत्मा में ही आनंद ले रहा है, वो इंद्रिय भोग में रुचि नहीं है। और जिसका जीवन आत्म साक्षात्कार युक्त है, आत्म साक्षात्कार ये शब्द हमेशा से जब भी आएगा, अगर क्लियर नहीं है तो झंझकोरेगा। हमें ये पहचानना, मैंने पहले भी बताया था, ये समझना कि भगवान कौन है, मैं कौन हूँ, मेरा उनसे क्या रिलेशनशिप है, ये है आत्म साक्षात्कार। जब तक हम खुद को इस शरीर से आइडेंटिफाई करेंगे और आत्मा को बिल्कुल नहीं पहचानेंगे, इसका मतलब आत्म साक्षात्कार होना या आत्मा में आनंद ले, आत्मा तो फिर आई ही नहीं कहीं बीच में। हर चैप्टर में आत्मा का रेफरेंस आएगा, इसलिए भगवान ने सबसे पहले सेकंड चैप्टर में जब लेक्चर करना शुरू किया तो आत्मा के बारे में पहले ही समझा दिया। किंतु जो व्यक्ति आत्मा में ही आनंद लेता है और जिसका जीवन आत्म साक्षात्कार युक्त है और जो अपने में ही पूर्णतया संतुष्ट है, नेचुरली जो आत्मा के लेवल पे चलेगा उसको जितना भी जीवन में मिलेगा वो उसमें संतुष्ट रहेगा। एक्चुअली मिलता सबको उतना है जितना वो डिजर्व करते हैं। तो जो असंतुष्ट हैं वो कौन है? वो वो हैं जिनको लगता है कि उन्हें ज़्यादा मिलना चाहिए था और मिला कम है, तो वो भगवान को, समाज को और सारी दुनिया को कोसते रहते हैं और दुखी रहते हैं। जो आत्मा में संतुष्ट है, जो भक्त है, जिसने गीता पढ़ ली, समझ ली, उसको जितना मिलता है वो उतने में संतुष्ट रहता है। उसको पता है कि भगवान इम्पार्शल है, मैं जितना डिजर्व करता था मुझे मिल गया। इसलिए भगवान कह रहे हैं जो अपने में ही पूर्णतया संतुष्ट रहता है उसके लिए कुछ करने कर्तव्य नहीं, मतलब उसके लिए ऐसा सच अब कुछ बचा नहीं, वो जितना अपने नियत कर्म कर रहा है उतना सफिशिएंट है। अठारहवां श्लोक, स्वरूप सिद्ध व्यक्ति, ये वही है आत्म साक्षात्कारी, जिसने समझ लिया है कि मेरा भगवान के साथ क्या संबंध है। तो स्वरूप सिद्ध व्यक्ति के लिए न तो नियमित कर्म को करने की आवश्यकता रह जाती है, मतलब एज सच यहाँ पर उस एंगल से कहा जा रहा है कि अगर वो कोई पूजा पाठ नहीं भी कर रहा एटलीस्ट, लेकिन उसको ये कंसेप्ट क्लियर है कि मैं कौन हूँ, भगवान कौन है, मेरा उनसे क्या रिलेशन है, और वो अपनी लाइफ के जो नियत कर्म है उनको कर रहा है, तो कोई अलग से अगर वो पूजा पाठ नहीं भी करे तो भी चलेगा। स्वरूप सिद्ध व्यक्ति के लिए न तो नियत कर्मों को करने की आवश्यकता रह सकती है, न ऐसा न करने का कोई कारण रह जाता है। मतलब वो न्यूट्रल है, करे तो ठीक, नहीं करे तो ठीक, ही अंडरस्टैंड्स एवरीथिंग। उसे किसी अन्य जीव पर निर्भर रहने की आवश्यकता नहीं रह जाती। उन्नीसवें श्लोक में इस वीडियो को ख़त्म करेंगे। ये पॉइंट एकदम क्लियर करता है इस वीडियो के सारे डिस्कशन को। अतः फिर भगवान वहीं पहुंच गए, कर्म फल में आसक्त हुए बिना, यही भगवान का मैसेज था 2.47 में भी। अतः कर्म फल में आसक्त हुए बिना मनुष्य को अपना कर्तव्य समझकर निरंतर कर्म करते रहना चाहिए, क्योंकि अनासक्त होकर, अनासक्त माने बिना आसक्ति के, बिना फल की प्रगाढ़ इच्छा के कर्म करने से परब्रह्म यानी भगवान की प्राप्ति होती है। अल्टीमेटली भगवद गीता घुमा फिरा कर यही कहेगी कि अपने जो भी कर्म हैं उनको ध्यान से करो और उसका जो फल मिले उस पर संतुष्ट रहो, क्योंकि जितना आप डिज़र्व करते थे विश्वास रखिए उतना आपको जरूर मिलेगा। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। आपसे यही प्रार्थना, किसी एक भक्त को तो एटलीस्ट ये वीडियो फॉरवर्ड करें, शायद उसको पढ़ने में भगवत गीता मन नहीं भी लगता हो तो अब लगने लगे, कोशिश तो करें। और ये सारी वीडियो सिस्टमैटिक Hindi Hari Katha dot com पर अवेलेबल हैं। जुड़िए हमसे। धन्यवाद। हरे कृष्णा।